नमस्कार दोस्तों, मैं कुसुम आप सबका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल पर।
आज हम बनाने वाले हैं burger वाली आलू टिक्की की रेसिपी को, जो बहुत ही टेस्टी सी और कुरकुरी बन के तैयार होगी। और इसे बनाना तो बहुत ही आसान है, तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। आलू की टिक्की बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पे आलू लिया है। आलू को मैंने पहले ही बॉईल कर लिया था। अब हम आलू को मैश कर लेंगे। आलू को हमें अच्छी तरह से मैश कर लेना है। आप देख सकते हैं आलू को मैंने मैश कर लिया है। अब हम इसमें हरी मटर डाल देंगे। हरी मटर को भी मैंने पहले ही बॉईल कर लिया था। एक चम्मच हम अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे ब्रेड क्रम्स लिया है। दो चम्मच हम यहाँ पे कॉर्नफ्लोर डाल देंगे। ये एक चम्मच है और ये दूसरा चम्मच। नमक डाल देंगे। नमक हम अपने टेस्ट के अनुसार ही रखेंगे। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें बारीक कटे हुए प्याज डाल देंगे। प्याज मैं पहले डालना भूल गई थी, इसलिए मैं इसे अभी ऐड कर रही हूँ। और प्याज को भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह। इस आलू टिक्की की रेसिपी को friends आप ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है और इसका टेस्ट तो बिल्कुल मार्केट जैसा ही आने वाला है। आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम टिक्की बना लेंगे। इसके लिए सबसे पहले हाथ में तेल लगा लेंगे और थोड़े से डो को हम इस तरह हाथ में ले लेंगे और इसे हम राउंड शेप दे देंगे। देखिए इस तरह। और इसे हम हाथ से प्रेस कर देंगे और इसे हम टिक्की का शेप दे देंगे। देखिए इस तरह। टिक्की हमारी और अच्छी दिखे, इसके लिए हम इसे चॉपिंग बोर्ड पे इस तरह राउंड राउंड कर देंगे, जिससे हमारी टिक्की और अच्छी दिखने लगेगी। आप देख सकते हैं टिक्की हमारी बनके तैयार है। अब हम इसे डिश में रख देते हैं। इसी तरह मैं दूसरी टिक्की बना लेती हूँ। जब तक मैं दूसरी टिक्की बना रही हूँ, आप मेरे video को प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। आप देख सकते हैं दूसरी टिक्की भी हमारी बनके तैयार है। इसे भी हम डिश में रख देंगे।
अब हम टिक्की के लिए एक बैटर तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने एक बाउल ले लिया है और इसमें मैंने चार चम्मच मैदा डाल दिया है, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, नमक डाल देंगे। नमक अपने टेस्ट के अनुसार हमें लेना है और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे हम मिक्स कर लेंगे। इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और एक बैटर तैयार कर लेना है। देखिए इस तरह। अब हम इसे साइड में रख देंगे। अब हमने जो टिक्की तैयार किया है वो ले लिया है और साथ में जो हमने मैदे का बैटर तैयार किया था वो भी ले लिया है। टिक्की को हम बैटर में अच्छी तरह से डीप कर लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह। और इसे हम डायरेक्ट ब्रेड क्रम्स पे रख देंगे और दूसरे हाथ से हम ब्रेड क्रम्स की अच्छी तरह से कोटिंग कर देंगे इसके ऊपर। देखिए इस तरह। आप देख सकते हैं टिक्की हमारी बनके तैयार है। इसे हम डिश में रख देंगे। इसी तरह हम दूसरी टिक्की को भी बैटर में डिप कर लेंगे और इसे भी हम ब्रेड क्रम्स पे रख देंगे और इसके ऊपर भी हम ब्रेड क्रम्स की अच्छी तरह से कोटिंग कर देंगे। आप देख सकते हैं दूसरी टिक्की भी हमारी बनके तैयार है। अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। तेल भी हमने गरम करने के लिए पहले से ही रख दिया था और तेल हमारा गरम हो चुका है। अब हम इसमें टिक्की डाल देंगे। टिक्की को हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। टिक्की हमारी एक तरफ फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे पलट के दूसरी तरफ से फ्राई कर लेंगे और इसे हम गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। टिक्की हमारी बनके तैयार है और इसका कलर देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा आया हुआ है और ये बहुत ही टेस्टी बनके तैयार हुई है। अब हम इसे डिश में निकाल लेते हैं। बर्गर वाली आलू टिक्की हमारी बनके तैयार है। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करके बताएं कि आप सबको रेसिपी कैसी लगी। Thank you.